अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज का लेक्चर lake poets पर है। This topic is very important in English literature, so let's start it. Lake poets were a group of English poets और ये Lake District of England UK में रहते थे और ये सारी कहानी the first half of the nineteenth century की है और इन्हें part of romantic movement consider किया जाता है और ये नेचुरल इमेजरी के तौर पर बहुत ज़्यादा याद किए जाते हैं, यानी इन्होंने नेचर पे बहुत ज़्यादा लिखा और कहा है। lake poets को फ्रांसिस जेफरी ने एडिनबर्ग रिव्यू इन अगस्त 1817 में फर्स्ट टाइम इन्हें डेरोगेटोरली के तौर पर डिस्क्राइब किया है। जितने भी lake poets थे वो लॉर्ड बायरन के आइडियोलॉजी और आर्ट ऑफ पोइट्री को ही फॉलो करते थे। ये तो था lake poets का थोड़ा सा इंट्रोडक्शन। अब हम डिस्कस करते हैं फेमस lake poets के बारे में। थ्री फेमस lake poets थे Robert Southey, William Wordsworth and S T Coleridge. अब हम इनको वन बाय वन डिटेल में डिस्कस करेंगे। The first one is Robert Southey. इनकी नेशनैलिटी इंग्लैंड है। हम जितने भी lake poets के बारे में पढ़ेंगे इनकी नेशनैलिटी इंग्लैंड ही होगी। रॉबर्ट इंग्लैंड में अगस्त ट्वेल्व सेवनटीन सेवेंटी फोर को पैदा हुए और इंग्लैंड में ही मार्च ट्वेंटी वन एटीन फोर्टी थ्री को इनकी डेथ हो गई थी। ये English poet of romantic school थे और ये एटीन थर्टीन से लेकर अपनी डेथ तक बहुत ही ज़्यादा ऑनरेबल और इनाम याफ्ता पोइट ही रहे हैं और ये रोमांटिक एज के बहुत ही पॉपुलर पोइट रहे हैं। ये William wordsworth के क्लोज फ्रेंड और नेबर थे, लेकिन इन्होंने S.T. Coleridge के साथ अपना कॉलेज अटेंड किया था। थॉमस साउदी इनके फादर और मार्गरेट हिल इनकी मदर हैं। इन्होंने बहुत सारी बहुत सारे पोइट्स और राइटर्स पे अपने लाइफ टाइम में बायोग्राफीज भी लिखी, जिनमें John Bunyan, John Wesley, Oliver Cromwell include हैं। अब इनके मेजर वर्क्स देख लेते हैं कि सारे इनके इंपॉर्टेंट वर्क्स हैं। अगर आप इन्हें सेव करना चाहें तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अब हम सेकंड lake पोइट की बात करते हैं जो कि है William wordsworth. William wordsworth 7 अप्रैल 1770 को यूके में पैदा हुए और अप्रैल 23 1850 को यूके में इनकी डेथ हो गई थी। ये इंग्लिश romantic poet थे और इन्हें पोइट ऑफ नेचर भी कहा जाता है। इन्होंने अपने लाइफ टाइम में 350 से ज़्यादा पोइम्स लिखी और इंग्लैंड में हिस्ट्री ऑफ क्रिश्चियनिटी पे सीरीज ऑफ सोनेट्स भी इन्होंने लिखी थी। William wordsworth ने तकरीबन 500 सोनेट्स लिखी हैं। अब इनके मेजर वर्क्स के बारे में बात करते हैं। ये सारे हैं इनके major works. S T Coleridge. S T Coleridge October 21 1772 को यूके में पैदा हुए और जुलाई 25 1834 को यूके में इनकी डेथ हो गई। S.T. Coleridge ना सिर्फ इंग्लिश पोइट थे बल्कि इसके साथ ये लिटरेरी क्रिटिक और फिलोसफर भी थे। इनके मेजर वर्क्स देख लेते हैं। ये सारे हैं इनके मेजर वर्क्स। आप इनको सेव कर सकते हैं स्क्रीनशॉट लेकर। आज के लिए बस इतना ही। दुआओं में याद रखिए। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अल्लाह हाफिज़।